गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम आपको आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक से चैप्टर थर्टीन अहिंसा के पुजारी पढ़ाऊंगा। ठीक है? तो आप लोग तैयार हैं? ओके। अहिंसा के पुजारी का क्या अर्थ है? अहिंसा का मतलब है किसी प्राणी या जीव को न मारना, मन, वचन, कर्म से किसी को दुख न देना। अहिंसा का सामान्य अर्थ है हिंसा न करना। ओके। पूजा और पुजारी का अर्थ है पूजा करने वाला व्यक्ति या देवतुल्य मानकर भक्ति करने वाला व्यक्ति। ठीक है, क्लियर हो गया? अब मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप लोग ध्यान से सुने और मैं इसका उत्तर अर्थ भी बताऊंगा, सॉरी अर्थ भी बताऊंगा। ठीक है। हमारे प्यारे बापू संसार में शांति और अहिंसा के पुजारी के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ बापू किसके नाम से संबोधन किया जा रहा है? यहाँ महात्मा गांधी जी के नाम से उन्हें बापू कहा जा रहा है। ठीक है, बापू संसार में शांति और अहिंसा के पुजारी के नाम से प्रसिद्ध है। बचपन से ही वे बहुत सीधे साधे और ईमानदार थे। उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। तो महात्मा गांधी जी का पूरा नाम है मोहनदास करमचंद गांधी। उनके विचार बहुत ऊंचे थे। वे अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करते थे। तो मैं ये भी कहूँगा, आप लोग भी अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करें, बापू के आदर्शों में चले। ठीक है। विद्यार्थी जीवन से ही वे अपने शिक्षकों का सम्मान करते थे, तो आप लोग भी करते हैं शिक्षकों का सम्मान। अपने साथियों से सदा अच्छा व्यवहार करते थे, यानी आपके क्लास में, आपके कक्षा में जो भी साथी हैं, आप भी अच्छे बर्ताव करते हैं। व्यवहार का मतलब होता है यहाँ बर्ताव। वे सदा सत्य बोलते थे। यहाँ सम्मान का अर्थ है आदर, इज्जत। ओके, वे सदा सत्य बोलते थे। यह उन दिनों की बात है जब गांधी जी स्कूल में पढ़ते थे। एक दिन उनके विद्यालय में निरीक्षक महोदय आए। विद्यालय का अर्थ है पाठशाला, जहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं, आप लोग पढ़ने के लिए भी जाते हैं। निरीक्षक, निरीक्षक का मतलब है जांच करने वाला। एक दिन महात्मा गांधी जी के स्कूलों में आए।
और निरीक्षण करते हुए, यानी जांच करते हुए वे मोहनदास गांधी के कक्षा में भी पहुंचे। उन्होंने कक्षा के विद्यार्थियों को श्रुतलेख लिखने के लिए अंग्रेजी के पांच शब्द दिए। यहाँ श्रुतलेख का मतलब होता है सुनकर लिखा गया लेख, ठीक है, सुनकर लिखा गया लेख, जो सुनकर लिखते हैं उसे श्रुतलेख कहते हैं। उन पांच शब्दों में एक शब्द कैटल भी था। कक्षा के सभी विद्यार्थियों ने यह शब्द शुद्ध लिखा, पर मोहनदास इस शब्द का शुद्ध रूप न लिख सके। अध्यापक ने यह देख लिया। उन्होंने पैर के इशारे से मोहनदास को बताया कि वे अगले विद्यार्थी की कॉपी से देखकर अपनी गलती सुधार ले। यानी शिक्षक उनकी लिखा देख लिया था और वो गलत लिखा था, इसलिए उन्हें इशारा किया पैर से, ठीक है। वे इस तरह दूसरे छात्र की कॉपी देखकर अपनी गलती को सुधारना बेईमानी मानते थे। अध्यापक द्वारा बार-बार इशारा करने पर भी उन्होंने वैसा नहीं किया। उस दिन पूरी कक्षा में केवल गांधी जी ही ऐसे विद्यार्थी थे जिन्होंने एक शब्द अशुद्ध लिखा था, ठीक है। तो गांधी जी को इस गलती पर कोई पछतावा नहीं हुआ। इस प्रकार दूसरों की नकल करके अपनी गलती को सुधारना उन्हें बुरा लगा। अगर वो चाहते तो वो किसी के कॉपी करके लिख सकते थे, लेकिन वो इतने ईमानदार थे, वो दूसरे की कॉपी करना और गलती को सुधारना उन्हें बुरा लगता, इसीलिए उन्होंने ऐसा नहीं किया। आगे चलकर उस दिन का वह बुद्धू छात्र संसार का प्रसिद्ध महापुरुष बना, यानी महान आदमी बना। उनके लिए सम्मान में सिर स्वयं झुक जाता है। सदाचार का पालन करते हुए गांधी जी ने मानवता की सेवा की, इसलिए सारा संसार उन्हें आदर से महात्मा कहकर पुकारता है। सदाचार का मतलब होता है अच्छा आचरण, ओके। मानवता का मतलब होता है मनुष्यता, आदर का मतलब होता है इज्जत। अब आप शब्दार्थ को याद करेंगे अपने घर पर अच्छी तरह से और अपने उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। इसकी शिक्षण बिंदु यह है, मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। गांधी जी ने अंग्रेजों से विरोध विरोध को प्रकट करने के लिए सत्याग्रह को अपना प्रमुख अस्त्र बनाया। सत्य अहिंसा रूपी अस्त्रों के सामने अंग्रेजों की कुटिल नीति तथा अमानवीय व्यवहार के विरुद्ध गांधी जी ने आंदोलन आरंभ किए। असहयोग आंदोलन एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किया। गांधी जी के उच्च आदर्शों एवं सत्य के सम्मुख उन्हें झुकना पड़ा और वे हमारा देश छोड़ चले गए। इस प्रकार हमारा देश 15 अगस्त उन्नीस।
ईस्वी को स्वतंत्र हुआ। गांधी जी ने अछूतों का उद्धार किया, उन्हें हरिजन नाम दिया। भाषा, जाति और धर्म संबंधी भेदों को समाप्त करने का आजीवन प्रयत्न किया। स्वदेशी वस्तुओं के उपयोग पर जोर दिया। ओके, सूत काटने, सब धर्मों को आदर्श से देखने और सत्य अहिंसा के जीवन में जीवन में अपनाने की शिक्षा दी। ओके, गांधी जी विश्व को शांति का संदेश दिया। गांधी जी ने प्रेम और भाईचारे की भावना से भारत की जनता को हृदय पर राज्य किया। वे देश में राम राज्य स्थापित करना चाहते थे। भारत को आज़ादी के पश्चात देश दो टुकड़ों में विभाजित हुआ, भारत और पाकिस्तान। इस बात का आपको बहुत दुख पहुंचा। हमारा दुर्भाग्य था कि इस नेता का मार्गदर्शन हम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अधिक समय तक नहीं पा सके और नाथूराम गोडसे नामक व्यक्ति की गोली से 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की जीवन लीला समाप्त हो गई। एक भविष्य दृष्टा, युग दृष्टा हमारे बीच से चला गया। आज गांधी जी हमारे बीच नहीं है, किंतु उनके आदर्श सिद्धांत हमें सदैव याद रहेंगे। उनका नाम अमर रहेगा। ओके, और आप लोग मौखिक और लिखित प्रश्न उत्तर आप लोग खुद करेंगे और अपने उत्तर पुस्तिका पे लिखेंगे। अगला चैप्टर मैं अगले वीडियो में पढ़ाऊंगा।